Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
इस वीडियो में हम जानेंगे सैमसंग के phone में notification मैसेज की आवाज़ को कैसे बंद कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको phone की सेटिंग में जाना होगा, उसके बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको notification साउंड पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको सिम वन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको फर्स्ट में साइलेंट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको बैक आना होगा और सिम टू पर क्लिक करना है और इसमें भी आपको साइलेंट पर क्लिक करना होगा, तो ये सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको बैक आना होगा और यहाँ पर वॉल्यूम पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको notification की आवाज़ को पूरा कम कर देना है। तो अभी हमने इसे पूरा कम कर दिया है। उसके बाद हमको कोई भी notification या मैसेज आएगा तो हमारा phone कोई भी आवाज़ नहीं करेगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही।